सनातन धर्म और वेदो में 4 यूगों की मान्यता है। माना जाता है कि सत्यूग में स्वेम, देवता, किनर, और गंधर्व पृत्वी पर निवास करते थे। हमारे धर्म ग्रंधों में किनरों और गंधर्व के बारे में विस्तार से बताया गया है। सत्यूग के बाद आया त्रेता यूग इस यूग में भगवान स्री राम ने जन्म लिया और वह स्वैम स्री हरी विष्णु का अपतार थे फिर द्वापर यूग की सुरवात होई और इस यूग में भगवान विष्णु ने श्री कृष्ण के रूप में जन्म लिया द्वा कल्यूग का कालखंड सबसे छोटा माना गया है और माना जाता है कि कल्यूग में भगवान विश्णु का दस्वा अफ्तार होगा जिसका नाम होगा कल्की वर्तमान समय में कल्यूग ही चल रहा है विश्णु पुरान कल्यूग के वर्णन करते हुए कहा गया है कि कल्यूग मे पाक इतना अधिक होगा कि श्रिष्टी का संतूलन बिगड़ जाएगा कन्या ये बारा साल में ही गर्वती होने लगेगी मनुश्य की आयू आउस्तन 20 वर्स हो जाएगी लोग जीवन भर की कमाई एक घर बनाने में लगा देंगे इन सब के बाबजूल जब पराशर रिशी स सभी देवताओं ने पूछा कि सभी युगों में कौन सबसे बढ़ियां और युग है तो रिशी ने वेद व्यास जी के कतनों का जिक्र करते हुए समझाया सबसे उत्तम कल्यूग है आये जाने वेद व्यास जी ने विश्णु पुरान में क्यों कहा कि कल्यूग को सबसे अधन्य और सबसे उत्तम श्री वेद वियाज जी ने वेदों का वाचन किया और घणपती ने उनके अनुग्रह पर उन्वचनों को लिखित रुप में प्रस्तुट किया पुर्प व्यूग में कल्यूग को स्रेष्ट यूग कहा है यह चौकाने वाली बात जरूर है क्योंकि कल्यूग में तो सबसे अधिक पाप और अत्याचार होगा वेदों और धार्मित ग्रंथों में ऐसा कहा गया है अगर ऐसा हो तो कल्यूग सबसे स्रेष्ट कैसे हुआ विष्णु पुरान में वर्णित एक घटना के अनुसार मुनी जनों और रिश्यों के साथ चच्चा करते हुए वेद व्यास जी कहते हैं है मुनी जन सभी यूगों में कल्यूग ही सबसे स्रेष्ट यूग है क्योंकि यह दस वर्षों में जितना वरत और तब करके कोई मनु करने के तब से प्राप्त किया जा सकता है तो कल्यूग में इतना ही बड़ा पुन्य मात्र एक दिन के तब से प्राप्त किया जा सकता है इस तरह वरत और तब के फल की प्राप्ति के लिए कल्यूग ही सबसे स्रेष्ट समय है अगर आपको हमारी जानकारी अच्छी लगी त हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें धन्यबाद